बच्चों आज मैं आपको चेप्टर से रिलेटेड नहीं बताना चाहूंगी, आज मैं आपको इंदी भ्यात्रन बताऊंगी, ओके? आओ, बैठो, कर लो बात, हसलो, गालो, लिखलो साथ, कथा, कहानी, मन की बात, भासा देती, सम्मे साथ आज, टॉपिक छोटा है, लेकिन बहुत ही इंट्रेस्टिंग है, आज मैं आपको भासा की बारे में बताऊंगी, ओके? भासा किसी देते हैं, बच्चों? अपने विचारों को एक दूसरे तक पहुचाने का मात्यम क्या है? भासा अपने विचारों को एक दूसरे के मात्यम पहुचाने का मात्यम भासा कहलाता है अपने विचार एक दूसरे तक पहुचाने के मात्यम को हम भासा कहते हैं मैं याँ परवाशा लिखते रहे हूँ अपने विचार एक दूसरे तक भासा की परवाशा क्या हुए बच्चों? अपने विचार एक दूसरे तक पहुचाने के माध्यम को हम भासा कहते हैं अपने विचार एक दूसरे तक पहुचाने के माध्यम को हम भासा कहते हैं भासा कितने प्रकार की होती हैं? भासा के कितने रूप होते हैं? भासा के दो रूप होते हैं पहले जो होती हैं मौकित भासा पहले जो होती बच्चों मौकित भाषा दुजरी होती है लिखित भाषी लिखित भाषा मौकित भाषा और लिखित भाषा मौकित भाषा क्या कहलाती है मौकित भाषा गुब भाषा है जिसमें वक्ता अपने विचारों को बोल कर दूसरे तक पहुचाता है ठीक है मौकित भाषा कौन सी भाषा कहलाई जिसमें वक्ता अपने विचारों को बोल कर दूसरे तक पहुचाता है ये कौन सी कहलाई मौकित भाषा कहलाई ठीक है ना जैसे कि कहानी भासर हम बोल कर हम पहुचा रहे हैं और लिखित भासा क्या हुए लिखित भासा में सामने वाला लिख कर अपने विचारों को ब्यक्त करता हुए कुनसी कहलाई लिखित भासा जैसे कि इमेल हो गया लेटर हो गया हना ये सब इसके उधारणा है ठीक है अच्छा मौकिक और लिखित भासा बच्चों आप क्या जानते हैं ब्रेल लिपि क्या होती है ये सांकेतिक भासा जिसमें हम इसारों से चिंडों से जो अंधेलों होते हैं उनको पढ़ाने के लिए रेल लिपि तक नीका पप्योग किया जाता है ठीक है जो मुःकोदिर होते हैं वो जो बोल नहीं पाते हूं कैसे संझाते हैं अपनी बार को इस सारे से संझाते हैं लेकिन वह नहीं चलंब में आई क्यों कि उसमें हामशामने बैटकर अपने विचार को बताना होता है और इसमें क्या होता है बच्चों चिन्नों द्वारा जो होती ना उसमें कुछ इस फ्रस्ट क्लिर नहीं हो पाता इसलिए सांगेतिक भासा जो है चलन में नहीं आई है समझ गाया आप लोगों के भासा के बाद बच्चों हम आते हैं बोली अब हम बोली पढ़ेंगे ठीक है बोली क्या है बोली भासा का मोखिक रूप है जब कोई भासा किसी सीमि छेतर में बोल चार के रूप में बोली जाती है तो क्या कहलाती है बोली कहलाती है ठीक है? बोली क्या है? बोली मौकिक भाषा का ही रूप है जब कोई भाषा सीमिक छेत्र में बोल चाल के रूप में बोली जाती है उसे हम क्या कहते है? बोली कहते है ठीक है न? जैसे कि हरिलाणा में रहने वाला हराणवी बोली बोलेगा 36 गड़ में रहने वाला 36 गड़ी बोलेगा पंजाम में रहने वाला पंजावी बोलेगा ये क्या हुई है बच्चों? ये हुई हमारी बोली अब हम बोली के बाद किसमें आजा है? मात्र भाशा मात्र भाशा किसे कहते हैं? उसे हम क्या बोलते हैं मात्र भासा कैसे पंजावी घर में पैदा हुआ बच्चा पंजावी भासा बोलेगा बंगाली फैमिले में पैदा हुआ बच्चा बंगाली भासा बोलेगा यह क्या होई हमारी मात्र भासा जो हम अपने घर परिवार से ही सीखते हैं समझ में आया मात्र भाशा क्या होती है, फिर आब हम पढ़ेंगे राज भाशा, राज की काम काज में उप्योग होने वाली भाशा को क्या बोलते हैं, राज भाशा ठीक है, इसकी बाद राज भाशा है, राज भाशा, राज की काम काज में उप्योग होने वाली भाशा को रा अंतराष्टी भासा क्या होती है विश्व में अंग्रेजी भासा सब्सक्रादा बोली जाती है इसलिए अंग्रेजी को अंतराष्टी भासा का दर्जा प्राप्त है अंतराष्टी भासा का दर्जा प्राप्त है हमारे भारत देश में बहुत सारी भासा बोली जाती है बंगाली हो गया कंणर हो गया तमिल हो गया उडिया हो गया मराखी हो गया पहुत सारी भासा है हमारे सारे विश्व में 6500 भासा हैं बोली जाती है अगला बच्चों मैं देपली आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी यहां तक आप अच्छे से लर्न करेंगे और पॉपी में नोट्स त्यार करेंगे ठीक है वसे मैं आपको इसका सारा नोट्स से पीडियाप बनाकर सेंड कर दूँगी ठीक है ओके बाइबाए स्टुडेंट्स हेव नाइप